अगर आपकी डिलीवरी भी नवंबर, दिसंबर या जनवरी में होने वाली है तो आज इस video में केवल और केवल मैं आपको ऐसी दो चीजें बताऊँगी जो आपको खाना शुरू कर देना है, जिससे कि आपकी जो डिलीवरी हो वो 100% नॉर्मल डिलीवरी ही हो और आप सी सेक्शन डिलीवरी से बच सको, क्योंकि हर कोई चाहता है कि वो अपने बच्चे को नॉर्मल डिलीवरी से जन्म दे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। मैं हूं रेशु, आप सभी के साथ, आप देख रहे हो रेशूज ब्लॉग यूट्यूब चैनल। आप मुझे कमेंट्स में जरूर शेयर कीजिएगा कि आपकी डिलीवरी इनमें से किस महीने में होने वाली है, नवंबर, दिसंबर या जनवरी। चलिए जानते हैं फिर। फ्रेंड्स, सबसे पहली चीज है आपको चार खजूर हर हाल में लेना है डेली। कैसे लेना है? आपको जो खजूर है उनकी जो अंदर का बीज है वो हटा देना है। उन चार खजूर को आपको एक ग्लास दूध में अच्छे तरीके से उबालना है और उबलने के बाद जब वो अच्छे तरीके से उसमें मिल जाते हैं उसको छानकर और हल्का गुनगुना आपको पी लेना है। ये आप कभी भी ले सकते हो, आप दोपहर में, सुबह, सोते टाइम कभी भी आप ले सकते हो। इससे क्या फायदे होंगे? इससे एक तो आपका जो बच्चा है वो जल्द से जल्द नीचे की तरफ खिसके और आपके बच्चेदानी का मुंह सॉफ्ट पड़ना शुरू होगा और जल्दी खुलना भी शुरू हो जाएगा। एक और आपको अमेजिंग फायदा इससे मिल सकता है, अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो वो भी इससे पूरी होनी शुरू हो जाएगी, ठीक है ना। तो आप ये जरूर कीजिएगा। सेकंड चीज है, अभी जैसे कि सर्दियों का मौसम भी आ रहा है, नॉर्मल मौसम होने लग गया है, गर्मी भी कम हो गई है, ऐसे में अब जो भी पानी आप पिए, जितनी बार भी पिए, वो गुनगुना ही पिए। तो इससे क्या होगा, आपकी पेल्विक मसल्स को रिलैक्स मिलेगा और वो जल्द से जल्द लूज होना शुरू हो जाएंगी, जिससे कि बच्चा जल्दी नीचे खिसकेगा और फिर बच्चेदानी का मुंह भी जल्दी खुलना शुरू हो जाएगा। तो इससे आपकी नॉर्मल डिलीवरी के हंड्रेड परसेंट चांस बढ़ेंगे। तो आप जो भी पानी पिए हल्का गुनगुना ही पिए। पूरे दिन नहीं पी सकते तो दिन के चार से पांच गिलास जरूर गुनगुना पानी पिए। बाकी टाइम आप नॉर्मल टेम्परेचर पे रखा हुआ पानी ले सकते हो, लेकिन फ्रिज का पानी बिल्कुल भूल जाइए इस टाइम। अगर आपने इस टाइम फ्रिज का पानी लिया तो आपकी जो मसल्स हैं पेल्विक एरिया की, जिससे बच्चा नीचे की तरफ आता है और बाहर निकलता है योनि के रास्ते से, वो सिकुड़ जाएंगी, तो बच्चे को नीचे आने का फिर रास्ता नहीं मिलेगा और आपकी सी सेक्शन डिलीवरी होगी। तो इसीलिए ठंडा पानी पीने की गलती बिल्कुल ना करें और ना ही फ्रिज में रखी हुई कोई भी चीज खाने की गलती करें, ठीक है ना। बस इन दो चीजों पर ज्यादा से ज्यादा आप ध्यान दे लीजिए। बाकी फिजिकल एक्टिविटी करते रहिए, अपना वॉक तो आप डेली कर ही सकते हो, छोटी मोटी एक्सरसाइज वगैरह आप कर सकते हो, स्क्वाटिंग, एक कमरे का झाड़ू पोछा करना, स्क्वाटिंग पोज में, मतलब कि उकड़ू पोज में बैठ के करते रहिए। और भी बहुत सारे हमारे वीडियो आते रहते हैं, शॉर्ट्स भी इंफॉर्मेशन आती रहती है, जिससे आपकी काफी ज्यादा हेल्प हो रही होगी। और अगर आपने वो शॉर्ट्स अभी तक नहीं देखे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करके रखिएगा, टाइम टू टाइम आपको अपडेट वीडियो के मिलते रहेंगे और आप हमारे चैनल पर जाके भी वो शॉर्ट्स एंड बहुत सारे लॉन्ग वीडियो देख सकते हो। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में आप सभी से। THANKS FOR WATCHING.